के बाद मैं थोड़ा तिरछा करके इसकी कटिंग करूँगी थोड़े थोड़े गैप के साथ। बहुत ही ध्यान से आपने कटिंग करनी है कि नीचे से बैंगन आपका बराबर रहे और ऊपर से आपके बैंगन की शेप बन जाए। अच्छा जी, ये एक साइड हो चुकी है। अब हम इसकी दूसरी साइड को कट करेंगे। मैं आपको आराम से वीडियो स्लो करके इसलिए बता रही हूँ ताकि आपकी जो बैंगन की कटिंग है वो बहुत अच्छे से हो सके और तुम्हारा बहुत ही मज़े का जो बैंगन है, स्टफ्ड बैंगन हमारे बनेंगे, वो बन जाए। ये देखें, इस तरह से आपने क्रॉस शेप में इसकी कटिंग करनी है। बहुत ही ध्यान से कोशिश करिएगा कि आप बड़े बैंगन यूज़ करें, बड़े बैंगन मिल जाएं इजीली तो ठीक है। ये आप देख सकते हैं कितनी प्यारी इसकी शेप बन गई है, इसकी कटिंग हो गई है बहुत ही प्यारी। पीछे से बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, कोई भी कट नहीं लगा हुआ और ऊपर से बहुत ही प्यारी शेप है। इसी तरह से मैं दूसरे बैंगन को भी कट करूंगी और बाकी जो मेरे पीसीस हैं उनको मैं कट करके रख लूँगी। अब हम बैंगन की Filling रेडी करेंगे, ठीक है। वो भी बहुत ही मज़े की Filling बनेगी बैंगन के अंदर जो हमने डालनी है। एक चम्मच मैंने नमक लिया है और तीन ही गिलास मैं डालूंगी पानी के और इन तमाम बैंगन को मैं मिक्स करके रख दूंगी। पंद्रह से बीस मिनट हम बैंगन को पानी में भिगो के रख देंगे और जी उतने में इसका जो बैंगन का थोड़ा सा तीखा टेस्ट होता है वो ख़त्म हो जाएगा और नमक उसके अंदर अब्जॉर्ब हो जाएगा। एक कप मैंने लिया है यहाँ पर चिकन, उसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा अंडा बीट करके, क्योंकि चिकन की क्वांटिटी थोड़ी कम है इसलिए मैं थोड़ा सा अंडा कम यूज़ करूँगी। सॉल्ट लेंगे आप टेस्ट के मुताबिक, ब्लैक पेपर लेंगे हम half teaspoon, red chilli crushed हम लेंगे हाफ टी स्पून और वाइट पेपर हम इसके अंदर डालेंगे तकरीबन वन बाय फोर टी स्पून और हम इसके अंदर ओरिगेनो लीव्स डालेंगे हाफ टी स्पून। इससे बहुत ही मज़े का इसका टेस्ट आएगा। आप अपनी पसंद के मुताबिक स्पाइसेस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर स्पाइसी चिकन थोड़ा ज़्यादा रखेंगे तो वो ज़्यादा मज़े का टेस्ट बनेगा। अच्छी तरह से मैं इसको मिक्स करूँगी चिकन को, सारे मसाले इसके अंदर मिक्स हो जाएंगे। खटाई आपने कोई भी नहीं डालनी है। अगर आपको हाँ बहुत पसंद है तो आप थोड़ा सा लेमन जूस ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैं फोक की मदद से जो मैं हमने कटिंग की है बैंगन की, उसके गैप्स के अंदर हम कीमे को फिल करेंगे। बहुत ही ध्यान से आपने इसको फिल करना है कीमे को।
इस तरह आपने मतलब फिल करना है कि आपके जो बैंगन है वो टूटे भी नहीं और Filling बहुत ही मज़े की इसके अंदर फिल हो जाए। जी आप देख सकते हैं मैं इसके अंदर अच्छे से Filling कर रही हूँ चिकन कीमे की। आप इसके अंदर आलू की Filling भी कर सकते हैं, बहुत ही मज़े के लगेंगे। और ये तकरीबन मेरे bengan के अंदर सारी Filling कीमे की ऑलमोस्ट हो चुकी है। आप देख लें कहीं से मिस ना रह जाए। और इसको ऊपर से अब हम इक्वल कर देंगे ताकि जब ये फ्राई होंगे तो बहुत ही प्यारी इसकी शेप आएगी। इसी तरह से मैं बाकी सारे भी फिल कर लूँगी। बहुत ही ये मज़े की डिफरेंट सी यूनिक सी रेसिपी है, आपने ज़रूर ट्राई करनी है। ये देखिए मैंने इनको फिल कर लिया है। अब आ गई बारी इनको फ्राई करने की। तो पैन में हम करेंगे ऑयल गरम। बेस्ट है आपके लिए कि अगर आप ऑयल यूज़ करें बजाय कि घी के। और मीडियम आपने ऑयल को गरम करना है और उसके अंदर आपने bengan डाल देने हैं। ज़्यादा आपने गरम ऑयल के अंदर नहीं डालने। फिर ये आहिस्ता आहिस्ता bengan खुद ही ऊपर फ्लोट करने लग जाएंगे जैसे जैसे ऑयल ज़्यादा गर्म होगा। ये आप देख सकते हैं मैंने इसको पलट दिया था थोड़ा सा कुक करने के बाद। अब दोबारा मैंने इसकी साइड चेंज की और हमारे बहुत ही मज़े के ये bengan रेडी हो चुके हैं। इसको अब मैं टिश्यू पे निकाल के डिश आउट कर दूंगी। आप इसको सालन की ग्रेवी बना के भी उसके अंदर डिप करके सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।